इस वक्त की बहुत बड़ी कबर लोक्स बचनाप 2019 से जड़ी हुई आ रही है जहाँ पर दोस्तो समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी के महा गटबंदन को तकड़ा जटका लगता हुआ नजर आया है क्या है पूरी कबर आपको सिलसलेवार तरीके से बताएंगे लिए कि उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर लीजिए लाल बटन को दबागा चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाना बहुत जरूरी है दरसल दोस्तो लोक्स बचनाप से पहले यूपी में सुक निसाथ पार्टी को सीट देने की घोशना की गई थी लेकिन गटवंदन में एक भी सीट नहीं मिली है हम गटवंदन के साथ नहीं है निसाथ पार्टी ने आज फैसला लिया है कि हम गटवंदन के अंदर साथ ही बनकर नहीं रहेंगे निसाथ पार्टी के चीफ संजर निस निसाद ने सुक्रवार को मीडिया से बात करते हुए कहा कि अखले सियादव ने कहा था कि हमारी पार्टी के लिए सीटों की घोशना करेंगे लेकिन उन्होंने पोस्टर पत्र या किसी भी तरह से हमारा नाम नहीं रखा है यानि सीधे तोर पर समाजवादी पार्टी के नेत आखले सियादव से नाराद नजर आ रहे हैं निसाद पार्टी के नेता और साफ तोर पर कहते हुए नजर आ रहे हैं कि वहाँ गटबंदन का हिस्सा नहीं है इसलिए निसाद पार्टी ने आज बड़ा फैसला लेते हुए गटबंदन का हिस्सा ना रहने की बड़ी जानक होगी हम आपको पलपल की अपडेट के थैस सारी खबरों से रूबरू कराएंगे चाहे वो उत्तर प्रोदेस हो और तमाम तरह के अन्य सपा बसपा समेट अन्य दलों के गटबंदन से जुड़ी हुई सारी खबरे आपको इस लगातार टैनल पर मिलती रहेंगी इसके साथ मे दोस्तों ये बहुत बड़ी खबर जो निकल कर सामने आ रही थी उसकी जानकारी हमने आपको पहुचा दी है हम आपको बता दे कि महा गटबंदन लगातार चुनाव लड़ने को लेकर अपने सीटों का एलान कर चुका है और कई उमीदारों की गोश्टना के बाद आब बह बहुत बड़ी खबर निकल कर सामने आ रहे थी दोस्तों पल-पल की अपडेट के तैथ हम आपके लिए लगाता है ऐसी ही खबरी लेकर आते रहेंगे जुड़े रहने के लिए अपना चैनल जैहिंज भारत वंदे मातरम